उन्होंने इसको कर दिया है, इना उपजिशन हो गया है, कल से अपने कानपुर वाशियों के लिए ये मेट्रो उनके सफर दंतक करने के लिए तयार रहे है। अभी इसमें अगर आपको बताते चलें कि इसमें अभी टिकट का जो भी प्रॉद्वान दिया गया है, तो अभी ये टिक्टिंग जारी कर रहे हैं और जिसमें कि एक बार कोड का मेटर रहेगा, आपको टिकट लेना पड़ेगा और जब बार कोड को आप वहाँ पे उसके च कर लिए 30 कर दों गए हैं, अगर आपको एक अहृतों आपको स्थाल जाना है तो उसके लिए कोहूं कि आनलर पे उसके और हम IIT के लिएके मोती जील का सफ़र कर सकते हैं दूसी बात यह है कि यह सारी चीजें की जो विवस्था है हमारा जो भी पेमिंट का या गेट पे जो बनाया गया है इसमें हमारे SBI को लिंक अप किया गया है यह SBI की तरहत से यह सारी चीजें प्रोवाइड की जाएंगी और आने वाले समय में एक कार्ड बना गया जाएगा जिसको आपको रिचार्ज करने पे 10% की आपको जब भी आप सफ़र करने दर 10% की आपको उसमें छूट भी मिलेगी तो यह जो चीजें आज की डेट में हमारे कानपुर वाजशियों के लिए जो सौगा दी जा रही है यह बहुत बड़ी उपलब्दी है जो की हमारे कानपुर वाजशियों के लिए कानपुर मेट्रों की एक नई सुरुआत हो गई है कल से या आपके लिए हर तरह से कहीं पर भी जाने के लिए तत्पर रहेगी आप इसमें अपना शपर कर सकते हैं और आज जो प्रधान मंत्री कीने मलव और भी योजनाओ का जो सुभारंद की आगए है तो इसमें बहुत सारी चीजें हैं कि कुछ नईने चीजें हम लोग को अपने यूपी वालों को मिली है और उसका सारा जो मत्रे नजर उसको देखा जा रहा है तो इसमें जो आने वाले चुनाओ को एक बीच में कड़ी रखके जोड़ी जा रही है कि जिस तरह से ये इनॉवेशन या इस तरह के सिलान याश या कोई भी नई चीजों की चीजें जो कर रहे हैं तो इससे उनके आगे के लिए वोट बैंक जो है उनका एक तरीके से पक्का होता चला जा रहा है तो ये कहने में आपकी स्योक्ति नहीं होगी कि आने वाले समय में हमारा एक बार फिर से बीजेपी सरकर आएगी और योगी जी हमारे प्रदान मंत्री जो हमारे योगी जी है तो वो फिर से एक बार फिर से आगे के लिए कंटिनू उनको साथन मिलेगा और आने वाले समय में आपके यूपी में ऐसी ऐसी चीजें की सोगात मिलने लग जाएगी जो कभी किसी नहीं थी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो